आरासा साराम मार्ग पर हसन बजारोफी के सहजनी पेट्रोल पंप के समेप सुबब बाइक सवार दो लोगों को कार में रौंद दिया जिसमें एक अधिर की मौत हो गई सदस्पतार में इलाज के दोरान उसने दम तोड़ दिया जबकि दूसरा गंभी रूप से जखमी हो गया जखमी का इलाज पीरो पीएससी में कराया जा रहा है वहीं घटना कुले कर लोगों में अफरत अफरी का महौल कायम हो गया मिली जानकारी कानुसार मृतक तीयर थाना च्चित्र के योगीबीर गाओ निमासी कासीनाथ सर्मा का 50 वर्से पुत्र वेदर बीउडद सर्मा है वहीं जखमिस साहपुर्थाना च्षित के बिलाउंटी गाउनीवासी दिनेश सर्मा का पुत्र रमेश सर्मा बताया जा रहा है दोनों एक तिलक सामारों में भाग लेकर पीरो गया हुए थे आसुब दोनों किसी कारे के लिए बिकरम गंज आ रहे थे इसीबीश सहजनी पेट्रोल पंक के समीप विपरीद दिसा से आ रहे कारने बाइक में ठोकर बार दिये हाथसे में बिरवल सर्मा और रमेश सर्मा गंभी रुप से जख्मी हो गये दोनों के इलाज के लिए पीरो पीएसी ले जाया गया जहां से बीरबल सर्मा को इलाज के लिए आरा रेफर कर दिया गया सदस्पताल में इलाज के दुरान बीरबल सर्मा ने दम तोर दिया मृतक पेसे से वेलिंग मिस्टिरी है उसके परिवारों पत्नी दोपुर्ट रेयों एक पुत्री है आधसे के बाद पत्नी उसा देवी परिवार के सभी सदस्यों का रोरो कर बुरा हाल है क्या नाम हो आपका इसका क्या नाम है घर कहा है तो गैस्तिंग कंडिसर में आया थे क्रॉस्ट इंजीरी थाच्चेश्ट का और इन्होंने यहां पर 15-20 मिट के बाद यांदम को दिया बहुत तमूर्ब पुर्सिस के सब्साने का भी इसे गैस्तिंग के पुल्स हो गया